बॉन मॉर्निंग फ्रेंट्स आज हम एक बहुत इंटरस्टिंग केस देखते हैं यह एक ओल्ड पाइल्ज का केस है जो एक यंग यंग मेल है यह कब आता मेरे पास जब इसको तकलीफ पहुच जादा हो रही है और इसकी कोई कजन सिस्टर है उसने ट्रीटमेंट लिया था तो उसका पाइल्स बैटर हो चुका है तो उसने इधर रिफर किया तो यह पिशन्ट आया मेरे पास ठीक है तो यह तो पहले घर पर यह आगे था क्योंकि वहीं आसपास रहता है तो फिर मैंने कहा है क्लीनिक पर आजाओ तो यह जब क्लीनिक पर आता है तो बोलता है कि दुक्सा मैं बैठ नहीं पा रहा हूं ठीक है लहकता है दर्द बना रहता है सुबह दवा खालेता हूं तो हलक का आराम रहता है बाग की 24 गंटे दर्द बना रहता है और लेट्रिंग करने के बार तकलीफ और ज्यादा बढ़ जाती है कि बैठ नहीं पाता हूं कि पहले तो दर्द कम था लेकिन अब ज़्यादा हो रहा है कि अभी दवाई खा लेता हूं तो बाहर का दर्द कम हो जाता है लेकिन अंदर का दर्द बना हुआ रहता है तो मैंने पूछा मन क्या करता है इस टाइम पर बूला मन करता है लेट जाओं जाया देर तर मैं बैठ नहीं पाता ठीक है और कि भगवान को याद करता हूं हूं इस नाम निकलने लगता है भगवान का इतना दर्द होता है तो उसने बोला चीजांप बहुत ही ज़याद होता है तो परrol लिक्त तो बाता है दिमाग में यही है है कि यह दद कैसे ठीक होगा तो मैंने पूछा कि इसको लेके कहीं डॉक्टर को नहीं दिखाया तो बुला डॉक्टर को दिखाया तो उसने बोला कि ऑपरेशन करना पड़ेगा और अभी अथाइस से तीस दिया रुपए चाहिए मुझे इलाज करने के लिए तो इतना हिम्म कि स्थेकिंग में मैंने इसको मेजिसें दिखाया हूं दी ताभी मैंने निए उसने नहीं काम किया अब ये नेक्स कॉल ओप में आता है ओ हम थिके तो अब या बोलताbecि मैं क्रीम लगा लेता हूं उम तो अराम मिलता है क्रींश्व बिलकुल थीक रहता है है गार ठीक है ख तो तो मैंने कहा कि operation क्यों नहीं कराते तो बुला कि अब करने वाला कोई है नहीं में अकेला हूं ठीक है फादर कोई काम नहीं करते मुझे करना होता है मोगहर मैं सबसे बड़ा मैं ही हूं ठीक है एक बहन है तो तो इस यह सोच के कि भी मैं operation नहीं करा रहा हूं कि कौन करेगा फिर ठीक है और दर्द मैंने पूछ दर्द कब बढ़ता है तो बोला लेटन जाने के बाद इवन छीकने से इवन खासने से जब इस टूल कड़ा होता है तो भी बहुत दर्द होता है और इस टूल तो इतना कड होता है बहुत दर्द को जाता है भी यह कुछ क्छां निकलती है तो फिर और बार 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 इस टूल जाने के अ होती है और जब अर्जिंग होती है ना तब जारद होता है लेट्रिंग की जैसी इक्षा होती है तो दर्द बढ़ जाता है खाने के बाद दर्द बढ़ जाता है फिर मैंने पूछा अभी और और कुछ बताओगे तो बोलता कि यह यह चल रहा बहुत टाइम से ठीक है कुछ खानी पा रहा हूं मैं जो भी खाता हूं वह पेट में रखा रह जाता है वो पस्ता नहीं है ठीक है देखो आप पेट भी इतने ज़्यादा फूल ने लगा है और मैंने जिम जाने को सोचा है तो मुझे मना कर देक्कित जिम मत जाओ ठीक है तो मैंने कहा की दैंतर की वैसे क्या सोचा रही है बुरा जी दर्ट ठीक ही नहीं हो रहा है इतना भाहिंकर दर्थ है इसमें तो ऐसे कुस्ता बहुत आता है Even मैं गौन को कोशता हूं भग्वा तो क्रेम लगा लेता हूं तो थोड़ा सा बहतर हो जाता है और यह अब्जरविशन था तो जो पिशंट था ना बार-बार ऐसे कर करके मुझे बता रहा था ठीक है कि इस तरीके का इतना गांट हो गया है और वो ऐसे करके ऐसे करके वो पूरा पूरा जस्टिकुलेट करके कोसिस कर रहा था वो किस तरीके का problem है उसको तो अभी मैंने कहा भी क्या कर रहे हो आप तो बोला कि मैं private job करता हूं ठीक है और मैंने मैं तो बच्पन से कर दिया था काम करना बहुत छोटा था तब क्योंकि घर मैं करने वाला कोई था नहीं मुझे ही सब कुछ करना था घर के हालात देखकर मैं थोड़ा समझदार था इसलिए मुझे वो सब सुरू करना पड़ा चीक है घर की देख रेख फैमिली समालना इवन सिस्टर की शादी भी मैंने करी कोई इवन कर्जा भी नहीं लिया मैंने और वो सब किया तो अभी तो मैंने अपने आपको छोड़ ही दिया है फैमिली पर जादा मेरा फोकस था और बीमारी में मैंने शुरू आखिए पहले-पहलो लेकिन मैंने घर के हालातों को जादा समझा और छोटे से मै ने काम सुरू कर दिया तो अभी तो मेरा बजट ही नहीं था और अभी भी मेरा बजट नहीं है कि मैं operation करा सकूं ठीक है और मामा की दवाई में भी पैसा लगता है तो मुझे वो सब पहले देखना पड़ता है तो मैंने उसको maintain करके चलता हूं मैं मुझे जहां खर्च करना होता है मैं कर लेता हूं लेकिन सोच समझ के खर्च करता हूं मुझे मालूम है कि महीने मुझे इतना इतना देना लेना है तो मैं वह कर लूँगा यदि वह हो चलता है फिर उसके बार मैं अपने उपर खर्च करता हूं ठीक है और इतना कंजूसी से नहीं चलता लेकिन मैं थोड़ा से समझ के चलता हूं कि कहां मुझे कितनी जरूरत है उसे साफसे मैं अपने आपको आगे बढ़ाता हूं और मेरा नेचर है साफसफाई मुझे बहुत ज्यादा पसंद है सब चीज़े ववस्थे चाहिए रहती है तब जाके मैं तब मुझे चैन पढ़ता है तो अभी यह फिर से फॉलॉप में आया है यह मेरा थार्ड़ फॉलॉप था ठीक है अभी तक मैं मेडिसिन समझ नहीं पाया था समझ गया था पर मैं दे नहीं पाया एक्चली मैं वह कहीं मुझे एक रूपरिक ने मुझे ट्रैप कर दिया था ठीक है तो अभी इस बार आता है तो बोलता है कि अभी तो ऐसा लग रहा है ना उस मोशन में की खाने के बाद अभी यह इसने यह कहीं गया था पिशेंट मतलब कहीं बाहर घुमने गया था तो उ सल्सके लग रहा है कि रॉक confront भी वह लेटिंग की राष्टे बहुत जaldo रही है और बार-बार मोसन आ रहा है ऐसा लग रहा है कहीं कैंड गडबल ना हो जाए ह। बहुत ज्याय दर्थ है और खुजली बहुत होती है उसमें ठीक है अभी मैं बैटनी पा बैक में फंगस भी था तो उसका बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है और वो क्या बोल रहा कि मुझे इस खुजली को लेकर बड़ा अजीब से लगता है बिकार लगता है क्योंकि मुझे ना रहाने का सौक है स्विविंग पूल में जाने का तो मैं वहां पर कपड़े नही सपीशियस थी उसको ऐसा रखता था कि यह लड़का के कई सारे अफेयर्स हैं और दूसरी लड़कियों से मिलता है तो फिर उसने वह लड़की इसको छोड़के चली गई बट इसको बहुत ज़्यादा खास इंपेक्ट नहीं हुआ तो इस केस में बहुत सारे रूब्रेक् यह बारा आपको कुछी इंपोर्टन लगती हैं बट आपको निकालना पड़ता क्योंकि वह अब्जर्वेशन करता तो यह अब्जर्वेशन मेने टाइम्स कवर्द पैरिफेरल आफ डर केस बट इस इस नौट केस एक्चुली में ठीक है तो जो आप अब्जर्वेशन में में रखते हैं तो मेरा यह फिफटीन फिफटीन ट्वन्ती इस लिए इस रूब्रिक ने खाया मेरा थीक है तो वह क्या था यह से करके बता रहां था से करके से करके यह से करके एवाज सब्द कम्मुन्यो केशन तो absolutely was communicative गयाई बट इस रिमैडी इस नोट कवरिंग कम्नु केटिव में थी जिसे फॉस्फोरस थी और लाक एस थी तो अभी देखिए इस केस में जो मैंने वापस रूब्रिक लिए थे फिर फाइनली जब मैं रूब्रिक जोड़ता गया जोड़ता गया तो फिर एक रिमेडि आती है हमारे पास वो देखते हैं तो सबसे पहले इसको ज करने की कोशिस कर रहा है इवें यह अपने आपको अभी अपने को अलग कर दिया मतलब इंडिफरेंस हो गया फॉर हिमसेल्फ लेकिन वो दोसरों के लिए किये जा रहा है फैमिली में पेरेंट्स का मदर का सबकी दवाई देखना यह करना वो करना इसलिए उसने शुरू से काम धंदा करना शुरू कर दिया था जब वह बहुत छोटा था तो एलमेंट फार्म केर एंड वरीज यहां से उसका प्रॉब्लम आया अब एंगर पेन अबाउट ठीक है तो एंगर एंगर पेन अबाउट तो उसने बोला है गुसा बहुत आता है ऐसा लगता ही कट कर दू उस एरिया को तो एंगर पेन अबाउट और कट मिट्रिलेट डिजायर तो यह रूब्रेक है हमारे पास कि जब ऐसा कोई बोलता है ना पिशेंट कि मैं ऐसा लगता कि इस पार्ट को मैं काट डालू तो कट मिट्रिलेट डिजायर एक रूब्रेक देखिए ब्लैस फैमी गॉड को यह बुरा भला कहता है बोलता है कि इतना दर्ज तुमने क्यों दिया मुझे ठीक है तो गॉड को गालिया देता है एब्यूजिव इंसल्टेंग गुस्से में और गॉड की निंदा करता है तो इस ब्लैस फैमी हमारे पास रूब्रिक है ब्लैस फैमी तो अभी र if insulting ठीक है अब पेशन बोलता है कि बैठ नहीं पा रहा है ठीक है काम इसका बहुत दिक्कत हो रहा है तो यह है business incapacity बैठने का काम है उसका ब्रयू बैठने ही बारा रहा है इनकैपबल हो गया है अपने काम को लेके तो बैठ नहीं पारा तो इस इस बिजनिस इनकैपसिटी अभी देखिए कई बार वो जब एक पंदरे जिन हो गया बीस दिन हो गया रिमेडी मैंने गलत दे दिया तो उसको अब ऐसा लगता है कि यह ठीक नहीं होगा तो यह डाउट जागे खा लिया था और अभी ऐसा लगता है कि लगता कि मेरा पैंटी खराब हो जाएगा इस टूल जाने की बार-बार इक्षा हो रही है कंट्रोल नहीं कर पा रहा तो फियर अफ लूजिंग कंट्रोल ठीक है और sensitive to pain बहुत जाएदा दर्द की वज़े से बर्दर्द बरदास्त रही हो रहा है ठीक है और उसने बताए कि मैं क्रीम लगाता हूं तो तुम मेरा को थोड़ा सा अराम मिलता है तो यह क्या है magnetism amelorate तो यह बहुत important डूब्रिक है magnetism amelorate जो फॉस्फोरस में है इविन फॉस्फोरस लाकेसिस में भी है तो कई सारे पिशेंट कहेंगे टॉक्ट साब जब मेरे को दर्द होता है ना दर्द होता है तो मैं यह पट्टी लगा लेता हूं वह क्रीम लगा लेता हूं तो क में कोई लगा लेती हैं तो यह उससे बैटर फील करते हैं तो इस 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 मेगनेटिजम amelorate उसके कॉंटेक्ट पर उनको रिलीफ फील होता है तो फाइनली आई गेव हिम नक्सवर्मिका 200 एंद आफ्टर गेविंग नक्सवर्मिका 200 उसके बाद से उसका प्रॉब्लम इस इपसिलेटली बैटर सिंज बैट नक्सवर्मिका 200 टो एया तो देखिए आप इस केस मैं जो constitution था पता नहीं हो सकता है किसी रिपटरी में नक्सवर्मिका वीची चेफ मिला तो यह कभτο यह सुनक्शुर्मिक लुब्लिक और कि मैंन स्वर्मिका तक नहीं पहुंच पा रहा था बड़ तो नक्स वोमी का जो पेशेंट होता ना बहुत ज़्यादा एंगरी होता है इरिटेबल होता है इस्पेशली पेन के टाइम पे वो बरदास्त नहीं होता ठीक है उसने बुला ना कि सच्छा मर जाए तो जादा अच्छा है तो यह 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 संस्ट उनको ambitious, industrious, महनती बहुत होते हैं जैसे ये लड़का बहुत महनती है, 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 इसने महनती करना शुरू कर दिया था, ठीक है, तो industrious and ambition increased and very fastidious, very meticulous, सब चीज़े इनको टाइम पर विवस्थिच्चा ही रहता है, तो इसका follow-up सुन सकते हैं, पूल शीच्चछ दे भी सुन सकते हैं, इसकी से